हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो ये देखिए घर में कौन आया है और पहली बार आया है, क्योंकि एक महीने से ना यहाँ पे था ही नहीं, छोटा वाला देवर है। तो बस जैसे ही आया तो आ गया मिलने के लिए और बहुत अच्छा लगता है कि हाँ भाई आया। <laughs> क्योंकि एक महीने बाद बोला ना कि घर ढूंढते ढूंढते आया है, ये गया था अपने ससुराल घूमने के लिए, तो बस आ गया और मिठाई उठाई लेकर आया है वहाँ से। तो हम लोग खाए पिए और उसके बाद यहाँ पे चाय पी रहे हैं। तो ये है नेक्स्ट मॉर्निंग की क्लिप और टाइम बता दें तो अभी आठ बज रहा है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। और हाँ अभी आ, क्या है ना कि मौसम थोड़ा सा ठीक हो गया है, हाँ, धूप वूप निकल रही है और ठंड भी कम है, पहले से बहुत कम हो गई। कल हवा चल रही थी, तो जैसे हवा चल रही थी ना तो थोड़ा बहुत ठंडा लग रहा था, लेकिन उतना ठंडा नहीं जितना पहले था। बस ये है कि अब निकल जाए, अब ना आए ठंडा, <laughs> ये चीज़ भाई बोल सकते हैं, क्योंकि ठंडा ना इस बार इतना पड़ा है, इतना पड़ा है कि इंसान पक चुका है ठंडा से, और यही दुआ कर रहे हैं कि जल्दी से निकल जाए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, हुआ ये ना जो लास्ट का जो बर्तन पड़ा था ना, बहुत दिन से मैं कह रही थी कि अभी बचा है अभी बचा है, तो बस वही बर्तन है। तो पहले मैं सोची कि यहीं आंगन में बैठ के धो लेते हैं, लेकिन सही बताए बर्तन धोते धोते ना इतना हम पक चुके हैं कि मेरा मन नहीं कर रहा था। तो सारा जितना भी बर्तन है ना ला के यहाँ सिंक में डाल दिए कि आ, ना खड़े होके जल्दी धुल जाएगा और थोड़ा थोड़ा करके धो लेंगे। वैसे क्या है कि टाइम निकाल के बैठना पड़ता और ऐसे खड़े खड़े जो बर्तन धुलेगा उसी में ये भी धुल जाएगा। तो ये है। और बाकी जो बर्तन था, कुछ बर्तन ऐसा था जो बहुत पुराना हो गया था, कुछ टूट गया था, तो वो सब मैं फेंक दे रही हूँ और जितनी ज़रूरत है बस वही रखेंगे। तो यहाँ पे झाड़ू लगाना स्टार्ट, मैं सोची पहले झाड़ू लगा लेते हैं। झाड़ू से ना एक चीज़ होता है कि अच्छा लगता है कि घर थोड़ा सा। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पे पैंट शर्ट क्यों इनका नीचे फेंक दिया, आज बहुत गुस्से में थी। <laughs> ऐसा नहीं है, आज संडे है ना, तो संडे के दिन तो सबसे पहले वॉशिंग मशीन ही निकलती, क्योंकि इनके भी यूनिफॉर्म है और बच्चे तो अभी स्कूल जाते ही नहीं है कि उनका कुछ निकलेगा धोने के लिए। तो पहले छाँट लिए कि इनका पहले काम कर ले, तो ला के यहाँ पे वॉशिंग मशीन के ऊपर रख दिए हैं, लेकिन अभी वॉशिंग मशीन स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो सामने पड़ा ना, मैं सोची पहले ये सब जो बर्तन ना इसको धो के हटा दे, नहीं तो जब तक देखेंगे तब तक मुझे टेंशन बनी रहेगी। और ये जब जब घूम घूम के आ रहे थे ना, तो जो सामने आप लोग देख रहे हैं ना, जो मैं फेंकने के लिए रखी वो बार बार कर रहे थे ये भी फेंक दोगी, वो भी फेंक दोगी, हम क्या हम सब फेंक देंगे। <laughs> धोना ना पड़े, सही बता, धो धो के ना हाथ एकदम खराब हो गया। तो ला के जो डब्बा उब्बा धोए ना, तो यहाँ पे रख दिए हैं टेबल पे, क्योंकि धूप उतनी निकली नहीं है और नीचे ना आंगन इतना गंदा है। कल जो हवा चल रही थी तो उससे ना आँगन बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, पूरा छाई छाई हो गया है, तो अब मुझे धोना ही है। तो मैं तो आँगन में काम कर रही थी और यहाँ पे ये क्या कर रहे थे, ये कह सकते हैं कि एक ही काम को ना दस बार करना ये है। तो हम लोग जो गलती पहले की है बस उसी को फिर से <laughs> सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। वो जो रेक रेक में ना हम लोग जब उस समय आए थे तो फटाफट जो जो सामान मिला सब हम लोग भर भर दिए और आज क्या हो रहा है वो सामान फिर से निकल रहा है और इसका ना सही से अपनी अपनी जगह पे एक जगह सब सामान रखेंगे और ये जो रेक है ना इसको खाली करेंगे और अंदर से जो नीचे का पूरा सामान भरा है ना तो वो सामान निकाल के और एडजस्ट करेंगे। तो ऐसा तो यहाँ पे वो अंदर काम कर रहे हैं और मैं यहाँ पे बाहर, क्योंकि टाइम बहुत कम है आजकल ना, टाइम का कुछ पता ही नहीं चलता है कि कैसे कब टाइम निकल जाता है। तो आंगन धोएंगे और थोड़ा सा साफ ऑफ हो जाएगा ना तो फिर वॉशिंग मशीन निकालेंगे, मैं ये सोच रही थी। और आंगन दो दिन से नहीं धुला है सिर्फ यही मौसम के ही चक्कर में। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ और पाइप के लिए जुगाड़ ढूंढ रही थी कि पाइप कैसे लगे, क्योंकि आप लोग को पता ना ये जो पाइप है ना ये बहुत ज़्यादा परेशान करता है, बार बार निकल जाता है, कितना भी कोशिश कर लीजिए लेकिन वो निकलेगा ही। तो बस यहाँ पे पाइप निकल चुका है और पूरे रूम में ना हम झाड़ू लगा चुके हैं, यानी आज एकदम सही एकदम लाइन पे चल रहे हैं। <laughs> झाड़ू लगाने के बाद हम आंगन धो रहे हैं। तो उसके बाद आप लोग को और भी बताएंगे ना, पूरा ब्लॉग देखिएगा, स्किप मत करिएगा। आगे आप लोग के लिए कुछ है, यानी कि आज makeover होने वाला है। क्या makeover होने वाला है ना तो, अरे ना तो कह रहे हैं <laughs> या तो लिविंग रूम या बेडरूम या तो किचन या बाथरूम या या हॉल या आंगन, कुछ तो makeover होने वाला है। तो फिलहाल आप लोग वीडियो में बनी रहिए। तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ सर्फ और सर्फ से ना अच्छे से एकदम रगड़ रगड़ के और उसके बाद आंगन धोएंगे, क्योंकि इसे ना सर्फ से मुझे ऐसा लगता है, अंदर से मुझे ऐसा लगता है कि हाँ बहुत बढ़िया साफ हो जाता है और अच्छा लगता है, स्मेल थोड़ा सा ना खुशबू एकदम आ जाती है। तो बस यहाँ पे ना आंगन अच्छे से रगड़ रहे हैं और कुछ तो एरिया एकदम सूखा हुआ है तो उसमें पानी डाल रहे हैं ताकि जब थोड़ा सा भींग जाएगा ना उसके बाद जब रगड़ेंगे ना तो झाग निकलेगा और उससे अच्छे से साफ होगा। बहुत ज़्यादा डस्ट निकला था। तो ये देखिए पूरे कोने कोने को एकदम अच्छे से हम पाइप से धो रहे हैं। और आप लोग सोच रहे होंगे पाइप अभी तक नहीं निकला, तो ऐसा नहीं है, वो मैं कट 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 कर दी, दो तीन बार वो पाइप ना मुझे परेशान कर दिया था। तो सामने आप लोग देख रहे होंगे कितना सारा कूड़ा है। आज फेंकने के लिए कूड़ा बहुत है, क्योंकि जितना भी अच्छा अच्छा जो सामान था ना वो भी निकाल के फेंक देंगे। और बस मैं झाड़ू लेकर आ गई। एक बार पानी जब डाल दिए ना तो उसके बाद पाइप को ना फोल्ड करके और रख दिए हैं और उसके बाद सिर्फ झाड़ू से ही रगड़ के और थोड़ा देर छोड़ देंगे और उसके बाद फिर उसको पानी से करेंगे ना तो अच्छे से एकदम साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे साफ़ हो चुका है और अब क्या हो रहा है, मैं बात कर रही थी ना makeover की, makeover की <laughs> तो ये लीजिए makeover शुरू हो गया। ये वाला जो यहाँ पे रखा हुआ है ना, ये आखिर है आ, क्या कहते हैं कि इतना स्लैब है जो पहले वहाँ मेरे ख्याल से किचन में स्लैब लगा था या अब कहाँ का था वल्लाह जाने, हमको नहीं पता है कि ये स्लैब कहाँ से, लेकिन ये जो स्लैब ना ये वहाँ पे रखा है ना तो क्या होता है ना कि पानी भी बहुत ज़्यादा एकदम वहाँ पे इकट्ठा होता है ना तो मच्छर उच्छर वो चीज़ है और प्लस ना उधर का एरिया पूरा ब्लॉक कर देता है। अब कोई भी काम करेंगे नल से ना तो मुझे फिर बहुत ज़्यादा झंझट होता है। तो हम लोग यहाँ पे खिड़की के पास रख रहे हैं, उससे हम लोग का दो काम होगा। एक तो इधर सूखा में रहेगा, बार बार भीगेगा नहीं और कुछ सामान इसके नीचे आप रख सकते हैं। फिर उसके बाद इसके ऊपर रखाएगा कूलर, क्योंकि कूलर तो हम लोग के यहाँ लगेगा ही लगेगा और हम लोग का जो स्टैंड है ना वो इतना बड़ा है कि कूलर अगर उस पर रखेंगे तो काफ़ी हाई पे चला जाएगा। तो बस यहाँ पे वही हो रहा है। तो वहाँ से आ, सब लोग ईंटा उठा उठा के ला ला के यहाँ पे रख रहे हैं और ईंटा ना बहुत पुराना हो गया था तो इतना छूने में भी उसमें डर लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि कीड़ा मकोड़ा कुछ आए। और ये जो है ना सीमेंट का पूरा बना हुआ है, बहुत भारी था, बहुत भारी था। तो ये दोनों कैसे तो पक, पहले तो हिम्मत ही नहीं हो रहा था कि कैसे होगा, क्योंकि बीच में से ना उसमें थोड़ा सा क्रैक है, तो मुझे ऐसा लगा था कहीं अगर धम से पैर पे गिर जाता ना तो बहुत ज़्यादा। लेकिन ये कहिए कि अच्छे से ये लोग उठा लिए और ला के सब लोग रख दिए। तो हम लोग आज चारों लोग एकदम मेहनत करके ना पूरा साफ कर दिए और उसके बाद ना बहुत अच्छा लगता है आंगन। और इसकी ना एक सही जगह मुझे समझ में आई और यहाँ पे रहेगा तो साफ भी रहेगा, तो चाहे तो इसके ऊपर कुछ डाल भी सकते हैं सूखने उखने के लिए और बैठ भी सकते हैं, मुझे ये लगा। वहाँ पे ना कुछ ज़्यादा ही जैसे गंदा लग रहा था, उतना बैठने का वो चीज़ नहीं था, लेकिन यहाँ पे मुझे सही लगा। तो बस वहाँ पे रख दिए हैं और आंगन में पानी उनी थोड़ा डाल दिए। वॉशिंग मशीन ऑन कर चुके हैं और आ गए हैं बच्चों को नाश्ता देने के लिए, क्योंकि ना काम करते करते ही बहुत टाइम हो गया था, लेट तो हो ही जाता। अब काम करने बैठिए ना तो फिर तो लेट होना ही होना है। तो आज ये जब आए थे ना तो बन लेते हुए आए थे, तो चाय चढ़ा दिए हैं, उसके बाद बन सेकेंगे और उसके बाद सब लोग खाएंगे चाय बन। वैसे तो बच्चे बोले थे कि सुबह बर्गर खाएंगे, क्योंकि रात में बनाए थे टिक्की यानी कि कबाब, तो वही थोड़ा सा बचा के रख दिए थे कि बच्चों के लिए बर्गर बनाएंगे। लेकिन वो लोग सुबह बोले ना कि मम्मी हम लोग चाय ब्रेड खाएंगे, क्योंकि लेट हो गया था, और बर्गर खाएंगे शाम को, तो बस शाम को बनेगा। तो यहाँ पे बर्तन बहुत ज़्यादा था, तो बस वही बर्तन मैं धो रही थी। अब हाथ लगाए थे ना बर्तन में और लेट भी हो रहा था, तो जिया आ गई है, तो जिया यहाँ पर बन सेकेगी, क्योंकि आज जिया खाली है, आज है संडे। तो बच्चों का आ, आज क्लास व्लास नहीं रहता। तो बस यहाँ पे जिया सेकेगी और चाय रेडी है। मैं उतने देर में बर्तन धो लूँगी। बर्तन धोते धोते ना वाकई बता रहे हैं आ, मैं कैसे आप लोग को बताऊँ कि मैं बर्तन धोते धोते इतना पक चुकी, मेरा हाथ इतना दर्द होता है ना कि अब ऐसा लगता है अब नॉर्मल जो बर्तन होता है ना वो भी धोने का मन नहीं करता है कि काश कोई आ जाए बर्तन ही धो दे, इतना हो गया है। बर्तन बहुत इधर भी धुला है। तो बस यहाँ पे सारा बर्तन वर्तन पूरा सिंक खाली हो गया था, लगे हाथ ना मैं पूरा बर्तन धो ली, नाश्ता हो गया था, उसका जो बर्तन निकला था वो भी धो चुके हैं। और यहाँ पर मैं खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो बनाएंगे दाल, दाल चावल बनाएंगे और उसके बाद सब्जी बनाएंगे। तो ये गए हैं मार्केट और आज संडे है तो आज बाज़ार का दिन है, तो ये गए हैं बाज़ार करने के लिए और बाज़ार करके आएंगे, उसके बाद फिर सब्जी बनेगी। तो उतने देर में मैं सोची ना कि लाओ दाल वाल जो है वो उसको चढ़ा देते हैं तो बन जाएगा ना, क्योंकि काम तो करना ही है। और फिर आंगन में भी वॉशिंग मशीन भी फैलाए हैं, तो मैं सोची ना कि चलो इधर आए हैं तो ये भी काम कर ले। तो बस यहाँ पे मैं जिया से बात कर रही थी। आज जिया को बोले ना कि जिया थोड़ा सा फ्रिज साफ़ कर दो। वैसे फ्रिज साफ़ करने में ज़्यादा टाइम तो नहीं लगता है क्योंकि पूरा खाली है, लेकिन इधर बीच मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा, तो मैं उसी को समझा रही थी कि बेटा मैं दाल वाल चढ़ा दे रही हूँ और तुम क्या करो कि फ्रिज साफ़ कर दो। और इतना सारा जो बर्तन है ना, अभी इसमें से कुछ बर्तन जो आधा बर्तन जो अभी काम का नहीं है ना उसको डब्बे में करके ना ऊपर में रख देंगे। ये है कि धुल जाता है ना तो रखने में भी ठीक लगता है, मान लीजिए कभी ज़रूरत पड़े तो आसानी से निकल जाए। तो बस यहाँ पे दाल चढ़ा दिए हैं और हल्दी नमक डाल दिए हैं, और तो दाल में कुछ भी नहीं डालते हैं, फिर जब वो फ्राई होगा तब उसमें होगा। और यहाँ पे मैं क्या करती थी, जिया फ्रिज अंदर से साफ़ कर रही थी ना, तो मैं ये जो सब्जी वाला बास्केट है वो उसको भी ले आई बाहर कि छाट लेंगे जो सब्जी ख़राब हो गई होगी। अंदर ही अंदर ना कुछ ऐसा हो जाता है कि ख़राब हो जाता है, तो बस उसको छाट लिए हैं। बाकी जो सब्जियां थी उसको अलग अलग कर दिए हैं और बास्केट भी लगे हाथ धो लेते हैं। और सामने का एरिया देखिए अच्छा लग रहा है ना खाली, लेकिन वो जो <laughs> वो जो निशान बन गया क्यों, क्योंकि जो पेंट किए ना वो लोग बाहर से ही पेंट किए और उतना जगह तो छोड़ ही दिए थे, इसीलिए वो साफ पता चल रहा है कि कहाँ कहाँ क्या था। लेकिन चलिए हम लोग उसको कुछ न कुछ सुधारेंगे, कुछ न कुछ करेंगे, आइडिया लगाएंगे। तो यहाँ पे वॉशिंग मशीन बहुत देर का हम ऑन कर चुके थे, एक बार सब डाल चुके हैं बाहर। तो बस यहाँ पर ना एक बार डाले नहीं, यही लेके जा रहे हैं। अभी मुझे याद पड़ा है कि एक बार डाले नहीं। तो यहाँ पर ना ये भी आ चुके हैं बाज़ार से सब्जी लेकर, और ये मैं सब डालने लगी जल्दी जल्दी। धूप अभी आया नहीं है उतना, क्योंकि उतना टाइम नहीं हो रहा था ना और हम लोग के यहाँ साढ़े बारह साढ़े बारह बजे तक ही धूप आता है। लेकिन फ़िलहाल में मैं डाल दे रही हूँ क्योंकि उतना ठंडी नहीं है और हवा से भी सूखेगा। तो मैं तो उधर डाल रही थी और ये देखिए ये क्या कर रहे हैं जो सब्जी लाए ना उसको छाट छाट के, क्योंकि ना ऐसे तो झोला अंदर ही रह जाता, लेकिन जब ये बाहर देखे ना कि सब्जी रखी हुई तो ये सोचूंगे कि लाओ हम मैं भी यहाँ पे सब्जी रख देता हूँ। अच्छा लग रहा था। जिया आई तो बोली मम्मी आज यहाँ पे मार्केट लगाए क्या? <laughs> तो हम गए अच्छा है ये आंगन में ना। और हम लोग के यहाँ क्या होता है ना कि आंगन में रात के टाइम में भिगो के कुछ उसके ऊपर रख के और फिर सब्जी ना आंगन में रख देते हैं, तो कहते हैं ना ओस से एकदम ताज़ा ताज़ा रहती है सब्जी। तो ये है। तो बस यहाँ पे सब्जी मैं सब छाट छाट के, बहुत ज़्यादा सब्जी नहीं थी, गोभी, पालक, सोआ और बैगन, मटर और धनिया की पत्ती और और बीन्स, टमाटर <laughs> यही था। तो मैं अभी बना रही हूँ, बनाऊंगी दोपहर में पालक और सोआ, सोआ पालक ऐसे बोलते हैं, सोआ पालक बनाएंगे और मेथी उथी सब उठा उठा के रख देंगे और देखेंगे तो कर मुझ ना आप लोग से मुझे पूछना था कि मेथी का जब भी मैं सब्जी बनाती हूँ ना तो पता नहीं क्यों थोड़ा सा ना अजीब सा नहीं लगता है, तो उसका ट्रिक बताइएगा कि आखिर ऐसा क्यों बनता है मेथी का जब मैं आलू मेथी बनाती हूँ ना तो। तो ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे मैं ना पालक धो रही थी और बनाऊंगी ना पालक। तो बस आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। और एक चीज़ तो मैं बताना ही भूल गई, मेरा चश्मा कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं। लाइक करते हुए जाइएगा।